तो Indian bike driving 3D के न्यू स्कूल के अंदर पढ़ाने आई है दुनिया की सबसे स्ट्रिक्ट टीचर मिस टी। तो हमारे शहर में गाइस एक न्यू प्रोग्राम चालू हुआ है, जिसमें हमारे शहर में एक न्यू स्कूल खोला गया और हमारे शहर के सारे लोगों को एक हफ्ते तक स्कूल आने के लिए कहा गया है, जिसमें मैं भी जाने वाला हूँ। और उस प्रोग्राम में हम कोई सुपर बाइक या कोई भी कार नहीं लेकर के नहीं जा सकते, सिर्फ साइकिल से जाना है बस। और जो कि लड़कियाँ अगर जाना चाहती है तो वो साइकिल से और स्कूटी से जा सकती है। और न्यू स्कूल खुल चुका है जिसमें आज हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि सब लोगों के लिए एजुकेशन जो है ना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है। और हम लोग को तो भाई बच्चे हैं नहीं, हम लोग तो भाई पहले पढ़ चुके हैं, तो हम लोग को भाई बच्चे जैसा बिहेवियर नहीं करना है, क्योंकि वहाँ काफ़ी ज़्यादा जो है ना खतरनाक टीचर आ चुके हैं। वैसे स्कूल तो खुला है जो कि हमारे शहर के आउट ऑफ एरिया की तरफ, क्योंकि गाइस हमारे शहर में जो है ना काफ़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग और काफ़ी ज़्यादा घर हैं, जिसकी वजह से है ना पूरा का पूरा शहर चारों तरफ से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से हमारे शहर में आउट ऑफ एरिया में स्कूल खोला गया है, ताकि वहाँ पर बहुत बड़ा का मतलब बहुत बड़ा स्कूल खुल चुका है, जिसमें बहुत सारे लोग पढ़ने के लिए भी आने वाले हैं। और आज स्कूल का पहला दिन है और हमें जाना है, मगर मुझे रास्ता जो है ना क्लियर पता नहीं है उतना, मगर मैं पहुंच जाऊंगा। वैसे तो मैंने देखा था। और फाइनली गाइस मैं पहुंच चुका हूं अपने स्कूल के ग्राउंड के अंदर, और जहां पर सारे लोग जो है ना सब साइकिल से आए हैं और बस लड़कियां जो है ना कुछ स्कूटी से आई हुई है। तो हम चार तीन लोग के साथ चलते अंदर आ चुके हैं। और यहाँ पर कुछ ज़्यादा आदमी नहीं, बस तीन चार आदमी। तो टीचर आने वाली आ चुकी है। और देख लो गाइस यहाँ पर पहला पीरियड स्टार्ट हो रहा है, जिसमें यार ये जो टीचर है ना जब से ये मेरी कोई देख रही है, और ये कैसा यार सवेरे आए हैं हम लोग, जिसकी वजह से हमें ही डांट रही है। आते हैं तो दिक्कत, और यहाँ सवेरे हम आ चुके हैं, मतलब पहले तो दिक्कत। और यार जब से आए हैं ना ये सिर्फ मेरे को ही देख रहे, बादे बाकी सारे लोग तो हैं उसको क्यों नहीं देख रहे हैं यार ये।
अरे तू उठ।
कहाँ है? मैं उठूँ मैडम? अच्छा ठीक है तो उठ जाता हूँ यार। अच्छा
टू प्लस टू कितने होते हैं?
मैम दो प्लस दो तो चार ही होते हैं, वैसे हमारे यहाँ तो यही पढ़ाया जाता है।
गलत जवाब।
अबे यार सही जवाब देता हूँ तो ये पागल है क्या यार, ये गलत बोल रही है। तो
नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाओ। थ्री प्लस थ्री कितने होते हैं?
अगर मैं इसको सही जवाब बोलता हूँ ना, मैं इस दफ़ा एक और बढ़ाकर बोलता हूँ मैम से या सात होते हैं।
फिर से गलत जवाब। यहाँ पर आओ।
अच्छा मैं आऊँ मैडम? यार ये पता नहीं क्या करेगी यार। मैं यहाँ आता हूँ और भाई साहब, अरे यार ये क्या हो गया? अबे ये क्या, रात हो गई यार। यार ये मुझे रात ऐसा लग रहा है मगर चारों तरफ अंधेरा और मैं यहाँ अभी तक कैसे यार। बड़ी ज़बरदस्त इसने पंच मारा था यार, और मैं यहाँ रस्सियों से बंधा क्यों? और ये मैडम अभी भी यहीं पर है यार, पता नहीं इसने मुझे रस्सी से बांध कर रखा यार। ये कैसा टीचर, कैसी पढ़ाई यहाँ हो रही है यार। एक गलत जवाब पर यार ये तो मुझे रस्सियों से बांध करके रखी हुई है यार। मैडम आपके हाथ में ये डंडा मतलब स्टिक किस लिए रखा गया है यार? बस मारना नहीं मुझे यार, बहुत जोर का वैसे भी गुस्सा मारा। अबे यार मत मारो यार, अबे मैडम मत, मैडम मत, अबे यार पता नहीं शायद से चली गई। रस्सी खोलता हूँ यार, यहाँ से मैं फटाफट से चलता हूँ यार। इसने बहुत ज़्यादा ही मतलब बहुत, और यार मैं अकेला ऐसा हूँ ना जो अभी रात में स्कूल हूँ और मैं यहाँ से निकलता हूँ यार, काफ़ी ज़्यादा रात हो चुका है। वैसे कल तो संडे है यार, इस टीचर ने तो बहुत ज़्यादा ही धोया यार, बहुत बुरा। मेरा शरीर जो है ना पूरा दर्द कर रहा है। अच्छा है कल संडे है, वरना यार ये तो बहुत ज़्यादा ही मारती है यार। ये कैसा पढ़ाई मुझे समझ में नहीं आता यार। वैसे मैं घर जा कर के सो जाऊंगा यार, बहुत ज़्यादा नींद हो रही है, आ रही है, बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है और मैं पहुंच चुका हूं घर। यार ये टीचर बहुत ख़तरनाक है यार, इससे तो मुझे बचकर रहना पड़ेगा। चलते हैं फिर यार, सो जाते हैं, रात काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। आज तो यार मैं खाना भी नहीं खा पाऊँगा। तो अपना सामान रखते हैं, सोने के लिए चले जाते हैं। तो सुबह हो चुकी है यार, कल का मार तो मुझे आज तक याद है यार। आज तो काफ़ी ज़्यादा मेरा शरीर दर्द कर रहा है, मगर आज मैं जाने वाला हूँ अपने एक दोस्त से मिलने के लिए, जो कि मुझे इस टीचर के बारे में कुछ बताने वाला है यार। वैसे तो आज संडे जिसकी वजह से मैं घूम सकता हूँ और आज तो यार पढ़ाई नहीं करनी पड़ेगी, वरना वो टीचर काफ़ी ख़तरनाक है, जो कि मेरे दोस्त ने बताया था कि वो गार्डन में मिलने वाला है, जो कि हमारे पुराने वाले घर की तरफ है वो गार्डन। और सामने रोड दिख रहा है और यहाँ पर दिख रहा है मुझे गार्डन, और यहीं पर वो मिलने वाला था।
मगर वो अभी तक आया क्यों नहीं यार, बहुत देर से ढूंढ रहा हूँ मगर यार कहीं वो दिख भी नहीं रहा सामने। और वो लग रहा है क्या सामने यार, यार मैं बहुत देर से आ चुका हूँ, फाइनली ये मिल चुका है और इससे मैं जा कर के बात कर लेता हूँ। यार इसने मुझे जो कि इसके टीचर के बारे में सब कुछ बता दिया है और इसने मुझे यार बताया है कि एक बच्चा है जो कि इस टीचर को बहुत अच्छे से जानता है और वो बहुत ख़तरनाक बच्चा है यार। तो पहले इसने मुझे मेरे मोबाइल पे फ़ोटो भेज दिया, इसका देख लेते हैं कौन है बच्चा। अब यार ये और ये काफ़ी ख़तरनाक यार। चलो फिर इसको चलते हैं ढूंढने। इसके सामने एक रैंप दिख रहा है, वैसे तो ये बच्चा मुझे काफ़ी चालू लग रहा है यार। ये मुझे लग तो रहा है कि इस टीचर की यार बैंड बजा सकता है काफ़ी अच्छी तरीके से। और इसको चलते हैं, जो कि मैं गलत रास्ता जा रहा था, वापस से मैं आ चुका हूँ। सामने दिख रहा है वो कंटेनर जो कि ऊपर मुझे जाना है यार। ये तो नहीं मुझे लग रहा क्योंकि इसके पीछे रैंप नहीं दिख रहा है। और आगे की तरफ चलते हैं फिर। और सामने मुझे लग रहा है वो कंटेनर और यार इस तरफ जो है ना कंस्ट्रक्शन साइट भी दिख रहा है और नारियल का पेड़ या तार जो भी पेड़ और ट्री भी दिख रहे हैं मुझे। और यही वो रास्ता है जिसके ऊपर वो था। अबे यार काफ़ी ज़्यादा मैंने तेज़ कर दिया अपनी बाइक को, जिसके वजह से जम गया, जम हो, जंप हो गया। मैंने उस वाले रैंप कंटेनर समझ के, के जंप मारा। इस दफ़ा मैं काफ़ी सुलह सुलह जाऊंगा। और यहाँ से इस तरफ यार ये काफ़ी ख़तरनाक, मुझे बाइक चलाने में हम लोग चढ़ नहीं पाते हैं। और ये बच्चा कैसे इतनी ऊपर आ चुका है यार। ये लोग जो है ना काफ़ी भाई मुझे लगता तो रहा है, लग तो रहा है कि ये बच्चा काफ़ी ख़तरनाक है यार, क्योंकि मैं जो बाइक से गाइस देख लो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, मगर ये बच्चा कैसे इतनी ऊपर चढ़ चुका है, वो भी पैदल। मुझे लगता है कि चढ़ा होगा। वैसे ये जिस भी चीज़ से चढ़ा होगा उससे मुझे नहीं, बस मुझे इससे मिलना यार। ये बच्चा मुझे लगता है कि मेरा काम कर देगा इस टीचर को बैंड बजाने में। तो फिर मुझे यार ये बच्चा दिखने तो मिल चुका है ये, और इसका नाम है यार निकी। और इसने मुझे मदद कर दिया और इसने बताया कि टीचर ने एक नया घर लिया जो कि हमारे शहर में, वो जुरासिक पार्क के लास्ट में सबसे आउट ऑफ एरिया में इसका घर है, जो कि इसके अंदर जाना है और हमें इस टीचर का बैंड बजाना है। तो फिर इसके लिए मैं चलता हूँ भाई। और वो जो है ना बच्चा यार अपनी एक साइकिल लिए हुआ है और वो उसके अंदर एक मोटर फिट कर चुका है यार। काफ़ी इंटेलिजेंट दिमाग वाला बच्चा लग रहा है। और यार ये मुझे लगता है कि काम कर देगा मेरा इससे। और फिर मैं निकल चुका हूँ सामने की तरफ और जुरासिक पार्क की तरफ मैं आ चुका हूँ। यहाँ पर रेलवे स्टेशन और इसी के टॉप लास्ट में जो कि न्यू हाउस, जो कि पहले तो नहीं था मगर इस टीचर ने नया नया लिया ही है और इस शहर में एडमिशन भी इसका नया हुआ है। वैसे ही इसने स्कूल भी खोल रखा है और यार काफ़ी ज़्यादा परेशान, ऐसे कौन पढ़ाता है यार, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। वैसे मैं पहुंच चुका हूं तो लग तो रहा है जुरासिक पार्क के लास्ट में काफ़ी दूर। वैसे ये जुरासिक पार्क का जो एरिया है काफ़ी लंबा चौड़ा है और यहीं से दिख रहा है मुझे। और ये रहा, मैं आ चुका हूँ इसके घर के पास। इसके घर के पास नहीं, इसके घर से काफ़ी ज़्यादा दूर। और ये बच्चा देख लो यार, बिंदास जा रहा है इसके अंदर। और इसने यार इस टीचर को पूरा मतलब कि परेशान करने का प्लान बना लिया है। और ये देख लो अंदर जा रहा है, पूरा दरवाज़ा खोल लिया इसने। और अब देखते हैं ये करता क्या है। वैसे ये तो मुझे लगता है अंदर एंटर कर दिया, वो टीचर जा रही है। और ये यार देख लो चिमटा इसके खाने के पास रख दिया है और फिर पेपर से उसको ढक दिया, यहाँ से हट चुका है। और जैसे वो हाथ डालेगी उस न्यूज़पेपर पर, अब ये देख लो गाइस, ये तो इंग्लिश में घर पे भी बात करती है। और ये खाना ले लिए और ये कहती कि मैं काफ़ी अच्छा खाना बनाती हूँ। और देख लो अब ये करता क्या है यार, ये देख लो नमक सामने दिख रहा है, इसने पूरा का पूरा बॉटल का नमक इसमें डाल दिया और यहाँ से हट चुका है। अब ये खाएगी तब इसको पता चलेगा। वैसे तो ये देख लो इसने एक मरतबा गट किया और ये देख लो यार इसका, ये तो उल्टी करने लगी। ये देख लो इसका टीवी जो कि फेवरेट शो आने वाला है। अब इस ये बच्चा देख लो करता क्या है, हाँ जो कि ये ले चुका है कुछ रॉड वगैरह और इसका टीवी तोड़ दिया यार। अब देखते हैं ये क्या करती है। तो ये देख लो गाइस काफ़ी खतरनाक इसने टीवी तोड़ दिया, ये इंग्लिश में कुछ बात कर रही। और ये देख लो, अच्छा ये लगता कोई पार्टी में जाने वाली जो कि ये ब्लू ड्रेस। और ये देख लो बच्चा गया, इसकी अलमारी खोली और ये देख लो इसने इसका तो काट दिया कपड़ा। और यार अब तो मुझे लगती है ये काफ़ी ज़्यादा रोने वोने लग जाएगी या कुछ होता है या फिर नहीं। बच्चा यार बाहर आ चुका है फाइनली और देखते हैं अब क्या होता है। मुझे तो नहीं लगता कि टीचर बाहर आएगी यार, क्योंकि ये तो जाने वाली थी, मगर लग रहा है कोई आ रहा है क्या दरवाजे पर। और फाइनली आ चुकी है यार ये बाहर काफ़ी इस तरीके से स्टाइल में। और ये देख लो बाहर आते ये रोने लग गई यार, रोने लग गई। वैसे मुझे अब नेक्स्ट प्लान की तरफ जाना है, इसको मैंने बोल दिया है और इसको सारा प्लान पता है। और ये बच्चा जो है ना इस टीचर को लेकर के किसी तरीके से दूसरे प्लान की तरफ आने वाला है। और मुझे भी जो कि पहले जाना है अपनी बाइक से और किसी तरीके से जो कि प्लान मैंने बनाया है उसको सेट करके पहले से रख लिया मैंने।
और जाना है मुझे वहाँ। और यार इस टीचर को जो कि है ना क्या कुछ अलग करना इस दफ़ा काफ़ी ख़तरनाक, जो कि मैं इसको अपनी जाल में फंसाने वाला हूँ। तो मैं फाइनली अपने जो के नेक्स्ट मिशन की तरफ बढ़ चुका हूँ। और ये जो दिख रहा है ना, जो कि सामने कंस्ट्रक्शन एरिया, इसी में मैं इस टीचर को ला करके फंसा दूंगा। जो कि देखना काफ़ी दिमाग मैंने पहले से ही लगा लिया, इसमें सेट कर लिया। बाइक को मैं छुपा करके रखता हूँ, वरना ये देख लेगी ना तो फिर मैं पकड़ा सकता हूँ। और बाइक को मैंने छुपा दिया है और ऊपर मैं चढ़ जाऊँगा। और गाइस देखना खतरनाक, बस बच्चा भी लेकर आ रहा होगा उस टीचर को, देख लेते हैं। तो ये देख लो, ये तो यार इसको पैसे की लालच दे करके कितना ज़्यादा दिमाग इसने लगाया यार कि इस टीचर को ये किसी तरीके से कंस्ट्रक्शन साइट तक ले आया। और ये देख लो, ये काफ़ी टॉप ऊपर आराम से बैठ करके इस टीचर को जो कि इससे यार पैसे की लालच में इसको किसी तरीके से ले आया। अब देखना, अब ये पैसा उठाया
और पैसा उठाते ही मैंने इसके ऊपर क्रेन से कंटेनर जो कि नीचे से खुला हुआ था और मैंने इसके ऊपर फेंक दिया। और फाइनली इस टीचर को मैंने इस कंटेनर के अंदर कैद कर दिया है। अब देखना ये मेरे मुझे रात भर जो कि कैद रखी थी रस्सियों से बांध करके, मैं और इस बच्चे ने मिल करके इस टीचर को काफ़ी ख़तरनाक कैद कर दिया। अब ये रहेगी इसी के अंदर और हम निकलते हैं यहाँ से। फाइनली तो मैंने गाइस कितनी ज़्यादा दिमाग लगा करके इस टीचर को कैद कर दिया जो कि इसने मुझे रस्सी से बांधी थी। तो भाई मैं और मेरे दोस्त ने जो कि बच्चे, मेरे दोस्त एक लेके हो चुका है, क्योंकि गाइस ये काफ़ी ख़तरनाक बच्चा है। और फाइनली मैं पहुंच चुका हूं इसको मज़ा चखा करके वापस से अपने घर के अंदर। और वैसे आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और साथ ही साथ मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही मज़ेदार इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D की वीडियो को देखने के लिए। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर देना। और गाइज़ आपको अगर हमारी पिछली वीडियो देखनी हो तो हमारे चैनल पर जा कर के आप देख सकते हो, जो कि मैं हर रोज़ काफ़ी मज़ेदार मज़ेदार इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D की वीडियो लाता रहता हूँ। तो आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।